दोस्तों, अगर आप एक epf एम्प्लॉयर हैं और दोस्तों आपने गलती से epf का गलत चालान अपलोड कर दिया है और ऐसे में दोस्तों आप चाहते हैं कि आप अपने चालान को डिलीट कर सकें, यानी कि उस चालान को वहां से epf यूनिफाइड पोर्टल से हटा दें, तो कैसे आप उस चालान को हटा सकते हैं। दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि हम गलती से कुछ एम्प्लॉयज़ की सैलरी गलत अपडेट कर देते हैं, जिसके कारण जो हमारा epf का चालान है वो गलत बन जाता है। और दोस्तों अगर हमने उस चालान का पेमेंट नहीं किया है तो दोस्तों आप बड़े आसानी से epf का चालान डिलीट कर सकते हैं यूनिफाइड पोर्टल के अंदर से, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों वही आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने गलत चालान को यूनिफाइड पोर्टल से डिलीट कर सकते हैं अगर आपने उस चालान का पेमेंट नहीं किया है तो। दोस्तों अगर आपने जो भी चालान गलत बनाया है और आपने उस चालान का पेमेंट कर दिया दोस्तों, फिर आप उस चालान को डिलीट नहीं कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं लेके चलता हूं आपको डेस्कटॉप की स्क्रीन पर और वहां मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आप अपने epf के गलत चालान को डिलीट कर सकते हैं यूनिफाइड पोर्टल से। दोस्तों अभी हम आ चुके हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पर और दोस्तों यहाँ पर आपको यूनिफाइड पोर्टल देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डालकर साइन इन पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप साइन इन पर क्लिक करते हैं तो आपका जो यूनिफाइड पोर्टल है वो सक्सेसफुली लॉगिन हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे कि home, member, establishment, payment, dashboard, user admin, online services और ए वी आर वाई। तो दोस्तों हमें जाना है पेमेंट वाले ऑप्शन में। जैसे ही आप पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों आपको पेमेंट ई सी आर पर क्लिक करना है। और दोस्तों जैसे ही आप पेमेंट ई सी आर पर क्लिक करते हैं तो आपने जो चालान बनाया था वो चालान आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों अब क्या हुआ है कि हमसे ये चालान गलती से गलत फाइल अपलोड हो गई है। अब दोस्तों हमें इस चालान को डिलीट करना है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको जाना है ई सी आर अपलोड पर। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको वही चालान दिखा दिया जाएगा कि आप यहाँ से कैंसिल कर सकते हैं उस चालान को। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने जो भी चालान आपका, यानी कि जो भी फाइल आपकी गलत अपलोड हो गई है epf की, उसे आप डिलीट कर सकते हैं अगर आपने पेमेंट नहीं किया है तब। लेकिन अगर आपने पेमेंट कर दिया है तो आप उसका कुछ नहीं कर सकते, वो सिर्फ पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपने पेमेंट नहीं किया है तो आप अपना कोई भी चालान डिलीट कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। तो दोस्तों कैसा लगा ये आपको वीडियो, तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस तरीके से दोस्तों आप कोई भी चालान epf का डिलीट कर सकते हैं। बस आपको सिंपली जाना है पेमेंट वाले ऑप्शन पर। पेमेंट वाले ऑप्शन पर जाने के बाद पेमेंट ईसीआर पर, और पेमेंट ईसीआर के बाद दोस्तों आपको जाना है ईसीआर अपलोड पर। तो इस तरीके से आप अपने epf के चालान को डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, और बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस करें जिससे जो भी नई नई अपडेट्स हैं वो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन के द्वारा मिलती रहे। धन्यवाद, जय हिंद।